भाजपा नेता केशरी देवी पटेल को पांचवी बार जिला पंचायत अध्यक्ष का प्रभार मिल गया। राज्यपाल रामनाईक ने अनुमोदित किया कि शासन के अगले आदेश तक केशरी देवी पटेल जिला पंचायत अध्यक्ष के पद पर अधिकारों के साथ सभी दायित्वों का निर्वहन करेंगी। गुरुवार दोपहर बाद राज्यपाल रामनाईक का आदेश पहुंचा तो केशरी देवी के समर्थकों में खुशी की लहर दौड़ गई। शाम चार बजे वो अपने समर्थकों के साथ जिला पंचायत भवन पहुंची। वहां पर अपर मुख्य अधिकारी आरएन सिंह ने उन्हें कार्यभार ग्रहण कराया। इससे पहले 25 अक्टूबर को अविश्वास प्रस्ताव पारित होने पर रेखा सिंह को जिला पंचायत अध्यक्ष का पद छोड़ना पड़ा था। फूलपुर कोतवाली क्षेत्र के इफ्को पुलिस चौकी अंतर्गत चक अब्दुल करीम उर्फ पूरे भुलई गांव में एक भूखंड को लेकर विहिप जिलाध्यक्ष सर्वेश मिश्र और गांव के ही मिठाई लाल के बीच काफी दिनों से विवाद चला आ रहा है। बुधवार को राजस्व टीम उक्त भूखंड की पैमाइश करने आने वाली थी। शाम चार बजे तक राजस्व टीम के न पहुंचने पर दोनों पक्षों में कहासुनी हो गई। बात बढ़ी तो ईंट पत्थर चलने लगे। इसमें सर्वेश मिश्र और मिठाई लाल पंद्रह लोग घायल हो गए। फिलहाल गांव में तनाव की स्थिति देखते हुए घटनास्थल पर पीएसी तैनात की गई है। लाल गोपालगंज निवासी मोनू अग्रवाल कस्बा के कालीजी मंदिर रोड पर सर्राफ की दुकान चलाता है। बुधवार रात करीब आठ बजे दुकान बंद कर घर जा रहा था। वो घर से कुछ दूर पहुंचा कि दो युवक आए और व्यापारी के हाथ से जेवरात से भरा थैला छीनने लगे। व्यवसायी ने शोर मचाया तो आसपास के घर के लोग दौड़ पड़े। लोगों ने बदमाशों में एक युवक को दबोच लिया, जबकि दूसरा फरार होने में सफल रहा। जानकारी होने पर चौकी पुलिस घटनास्थल पर पहुंच गई और पकड़े गए युवक को चौकी लाकर उससे पूछताछ कर रही है। बज़्म तामीर अदब की ओर से इलाहाबाद विश्वविद्यालय की उर्दू विभाग में बुधवार को दो दिवसीय संगोष्ठी का शुभारंभ हुआ। उद्घाटन मुख्य अतिथि इलाहाबाद विश्वविद्यालय कला संकाय के डीन प्रोफेसर के एस मिश्रा ने किया। मुख्य वक्ता हैदराबाद विश्वविद्यालय के प्रोफेसर सैयद मुजाविर हुसैन रिजवी ने कहा कि डॉक्टर इकबाल सिर्फ उर्दू के शायर नहीं थे, बल्कि पूरी इंसानियत के शायर थे। उर्दू हमें ज़िंदगी जीने का तरीका सिखाती है। कुंभ पुलिस लाइन में प्रशिक्षण प्राप्त कर चुके पुलिसकर्मियों ने बुधवार को लिखित परीक्षा दी। परीक्षा पास करने वाले को ही कुंभ में तैनाती मिलेगी। अगर कोई फेल हो गया तो उसे फिर से परीक्षा देनी होगी। गुरुवार से दूसरे चरण में आमद कराने वाले सुरक्षा बलों के जवानों को प्रशिक्षित किया जाएगा। कुंभ में चार चरणों में पुलिस बल को आमद कराना है। प्रथम चरण में करीब 700 पुलिसकर्मी आए, जिन्हें कुंभ पुलिस लाइन में प्रशिक्षण दिया गया। उन्हें कुंभ की तैयारियों, सुरक्षा इंतजाम के अलावा प्रयागराज स्थित पर्यटक स्थलों के बारे में जानकारी दी गई, जिससे वे कुंभ में गाइड की तरह श्रद्धालुओं की मदद कर सके। बाहर से आने वालों को यह भी बता सके कि संगम नोज से जंक्शन जाने का रास्ता किधर से है या फिर ट्रेन पकड़ने के लिए उन्हें गाड़ियां कहां से मिलेंगी। पुलिस अधिकारियों ने उनको पुलिसिंग और यातायात प्रबंधन की जानकारी दी। Additional SP training Monika Chadha ने बुधवार को प्रशिक्षण प्राप्त कर चुके पुलिसकर्मियों की लिखित परीक्षा ली। पंद्रह प्रश्न वैकल्पिक थे। इसके अलावा पुलिसकर्मियों से फीडबैक भी लिया गया।
उप मुख्यमंत्री केशव प्रसाद मौर्य ने कांग्रेस अध्यक्ष rahul gandhi को धीमी गति का समाचार की संज्ञा दी है। भाजपा के हिम्मतगंज और लूकरगंज सेक्टर के बूथ अध्यक्ष और समिति कार्यकर्ताओं के सम्मान समारोह में बुधवार को deputy CM ने कहा कि दो साल बीतने के बाद rahul gandhi अब नोटबंदी पर आक्रामक तेवर अपना रहे हैं, जो एक बचकाना हरकत है। केशव ने कहा कि सुशासन और विकास का कोई विकल्प नहीं होता। सपा और बसपा के शासनकाल में प्रदेश में चारों तरफ अराजकता व्याप्त थी, जिसे समाप्त कर भाजपा सरकार ने कानून का राज स्थापित किया। सपा, बसपा और कांग्रेस पर निशाना साधते हुए कहा कि सत्ता जन कल्याण के लिए होती है, न कि परिवार के पोषण और जनता का शोषण करने के लिए। सदनलाल सांवलदास खन्ना महिला विद्यालय के वाणिज्य सकाय की ओर से बुधवार को प्रोफेसर जीसी अग्रवाल मेमोरियल अंतर इकाई प्रश्न मंच प्रतियोगिता आयोजित की गई। इसमें इलाहाबाद विश्वविद्यालय के सभी संघटक महाविद्यालयों की टीमों ने भाग लिया। प्रथम स्थान पर मेजबान कॉलेज की अर्चिशा चौधरी, स्तुति मालवीय और वनिता श्रीवास्तव प्रथम रही। द्वितीय स्थान पर इलाहाबाद डिग्री कॉलेज और तृतीय स्थान पर सीएमपी डिग्री कॉलेज की टीम रही। इलाहाबाद विश्वविद्यालय के कुलपति को हटाने की मांग को लेकर हस्ताक्षर अभियान चला रहे भाजपा नेता श्याम प्रकाश द्विवेदी और पूर्व छात्र नेता अविनाश दुबे सहित 20 के खिलाफ प्रॉक्टर प्रोफेसर आर एस दुबे ने कर्नलगंज थाने में एफआईआर दर्ज कराई है। पुलिस को दी गई तहरीर में प्रॉक्टर ने बताया कि दोनों बुधवार को महिला छात्रावास पर हंगामा कर रहे थे। जब सुरक्षा कर्मियों ने विरोध किया तो उन लोगों ने धक्का मुक्की की। पानी टंकी फ्लाईओवर पर जाम से निजात दिलाने के लिए दो लेन का नया पुल बनाया गया है। बुधवार शाम को पुल तैयार होने के बाद इसे आवागमन के लिए खोल दिया गया। शाम को कमिश्नर सबसे पहले फ्लाईओवर से गुजरे। उनकी कार लीडर रोड की ओर से फ्लाईओवर पर चढ़ी। नया फ्लाईओवर चालू होने से यहां आने और जाने के लिए दो दो लेन का अलग अलग फ्लाईओवर उपलब्ध हो गया। पानी टंकी का नया फ्लाईओवर सेतु निगम ने तीन सौ उनसठ दिनों में बनाकर तैयार कर दिया। Chief project manager Satish Kumar के अनुसार 20 नवंबर 2017 को इस फ्लाईओवर का निर्माण शुरू हुआ था और 14 नवंबर 2018 को ये बनकर तैयार हो गया। निर्धारित स्थिति 15 नवंबर से पहले ही इसे बनाकर तैयार कर दिया गया है। न्यायमूर्ति गोविंद माथुर ने बुधवार को allahabad highcourt के मुख्य न्यायाधीश पद की शपथ ली। प्रदेश के राज्यपाल रामनाईक ने शपथ दिलाई। शपथ ग्रहण समारोह मुख्य न्यायाधीश के न्याय कक्ष में साढ़े नौ बजे से शुरू हुआ। समारोह में सभी न्यायमूर्तिगण, न्यायिक अधिकारीगण और भारी संख्या में अधिवक्ता मौजूद थे। समारोह के सर्किट टीवी प्रसारण की व्यवस्था भी की गई थी। समारोह शुरू होने से पहले राष्ट्रगान की धुन बजाई गई। पूर्व महाधिवक्ता वीसी मिश्र ने पहली बार किसी मुख्य न्यायाधीश के हिंदी भाषा में शपथ लेने की पहल का स्वागत करते हुए आभार व्यक्त किया।